पठान कोट के दो अलग-अलग जगाहों पर चल रहे देहवपार के धंदे का परदा फाश करते होए दो अलग-अलग जगा पर छापे मारी की जिसमें की एक जगा से पुलिस ने एक पुरुश और एक महीला को काबू किया है जो की पिपला महुले का रहने वाला बताया जा जो वहाँ पर देहवपार का धंदा करवाते थे वहीं एक महीला को भी काबू किया गया है फिल्हाल पुलिस ने तीनों को गिरफतार कर मामला दर्च कर आगे की कारवाही शिरू कर दी है पठान कोट से दीपक मैनी की रिपोर्ट लाइव भारत श्री अरुन सैनी जी दे दिशा निदेश अनुसार हेट सुबह साड़े वन नों एक रेड किती गई पिकाव साड़े कोई इंफॉर्मेशन आई सेगी जड़ा पीपला वाला महला है उत्थे कोई जनानी जड़ी है गिया वो चकला चला रही ने ते अपने एसेचो साब अ जड़ा काहा में हो रहा सी ते असी मौके दे बंदे फड़ लिये सी गे ते उस तो बाद एफायर नंबर पिचासी उन्नी पाथ दो जार बाईनू थाणा डिवीजन नंबर दोदे विच दर्ज किती गई अंडर सेक्शन 345 इम्मोरल ट्राफिक्क प्रेवेंशन एक ते तह को इस बंदे दिना आते सी ते जड़ी मेंज जनानी जड़ी के सारा दंदा चलांदी सी ओदा नाम है जोती उर्फ गीता पुत्री रामला ते शाम नो साधे को लिक और इंफॉर्मिशन आई जड़ा टाकी मौला है उत्थे भी सिमलर टाइप दा एक जड़ा गोरक दंदा ह वो चल रहा सी गा ते उत्थे भी अपने स्चो साब श्री मंदीब सलोत्रा अपनी पुलिस टीव दे नाल पहुंचे ते जड़ों उत्थे मौके दे पहुंचे दे पाया उत्थे भी जड़ा एक चकला है वो चल रहा सी ते उस तो बाद कारवई अमल चलांदी गई एक और अगेंस्ट शारदा पुत्री महिंदर सिंग जड़ी टाकी की रहनवाली है उदे खिलाब दर्ज किती गई आदे आगे इदी जड़ी कारवाई है जड़ी इन्वेस्टिगेशन है वो साड़ी चल रही ने ते मैं सारे नगरवासियान हुई आश्वासन दिलाना चालना कि जड़ा पुलिस प्रशासन है अपने SSP सहाब दे सुपरवीजन हेट ते अपने सारे जड़े ऐसे चोज ने वो बहुत ही वदिया काम कर रहे ने असी एक्सपेक्ट कर दे है कि जड़े भी नगरवासी है वो साड़ेनल इस तरीके दी कोई भी जे इन्फॉर्मेशन है साड पुलिस उसते उपर जल्द ओ जल्द इमिजेट जड़ी कारवाई है उसते करेगी सार दो पार्टियां थे आजी दो वक्त वक्त हावा थे रेड किती गई है ते दो डिफ्रेंट मुकलमे है वो दर्जोए सब्पिपला महले दिवेजी सरे झाल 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 झाल